जैसा कि दोस्तों आप सभी की डिमांड थी कि सर आप BSc first year first semester botany में यूनिट वाइज जितने भी चैप्टर हैं उन सभी चैप्टर पर क्वेश्चन बनाइए। तो आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए BSc first year first semester botany के यूनिट फर्स्ट यानी कि Indian ancient Vedic and heritage botany से जुड़े हुए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूँ। तो इस वीडियो में आपको very short question, short question और लॉन्ग क्वेश्चन और इसके साथ साथ फिलिंग द ब्लैंक्स देखने को मिलेंगे। तो वीडियो बड़ा ही इंपॉर्टेंट होने वाला है और जितने भी मैंने क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं वे सभी क्वेश्चन आपके आने वाले एग्जाम के लिए बड़े इंपॉर्टेंट है। इन सभी क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट कीजिए और क्वेश्चन के पैटर्न को समझिए ताकि आप समझ सकें कि किस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन को। तो सबसे पहला क्वेश्चन है write the name of four Vedas, यानी कि आपको चारों वेदों के नाम लिखने हैं। तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। तो चारों वेदों के नाम है, पहला है ऋग्वेद, दूसरा है अथर्ववेद, तीसरा है यजुर्वेद और चौथा है सामवेद। चलते हैं दूसरे क्वेश्चन की ओर। दूसरा क्वेश्चन है who wrote chapter on history of botany in India, यानी कि भारत में वनस्पति विज्ञान के इतिहास पर अध्याय किसने लिखा था। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपके आने वाले एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो है बुर्किल। बुर्किल ने 1965 में chapter on the history of botany in India नामक बुक को लिखा था। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्ड है in which Upanishad importance of the cell has been described, यानी कि आपको बताना है कि किस उपनिषद में कोशिका के महत्व का वर्णन किया गया है। तो ये भी क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है अथर्ववेद। अथर्ववेद में कोशिका के महत्व का वर्णन किया गया है। क्वेश्चन नंबर फोर है name the three levels of biodiversity, यानी कि आपको बताना है कि जैव विविधता के तीन स्तर यानी कि थ्री लेवल कौन से हैं। तो जैव विविधता का जो फर्स्ट लेवल है वो है इकोलॉजिकल, सेकंड लेवल है स्पीसीज और थर्ड लेवल है जेनेटिक डाइवर्सिटी। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर फाइव है name the father of Indian palaeobotany, यानी कि भारतीय वनस्पति जीवाश्म विज्ञान के जनक कौन है। तो बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि आपको एक टॉपिक पढ़ना है कंट्रीब्यूशन ऑफ इंडियन बॉटनिस्ट, तो उसी टॉपिक से ये जुड़ा हुआ क्वेश्चन है। तो आपको बता दें फादर ऑफ इंडियन पैलियोबॉटनी है बीरबल साहनी, यानी कि बीरबल साहनी को भारतीय वनस्पति जीवाश्म विज्ञान का पिता कहा जाता है। आइए चलते हैं एमसीक्यू की ओर, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की ओर, जो कि आपके इंडियन Ancient Botany से पूछे गए हैं। पहला क्वेश्चन है who is known as father of Indian algology, या फिर ये क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है who is known as father of Indian phycology. तो आपको बताना है कि भारतीय शैवाल विज्ञान के जनक कौन है। आपके ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला ऑप्शन है एम ओ पी अयंगर, दूसरा है एस आर कश्यप, तीसरा है बीरबल साहनी और चौथा है एम एस स्वामीनाथन। तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए है एम ओ पी अयंगर। तो आपको बता दें कि एम ओ पी अयंगर पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है इनके कंट्रीब्यूशन के बारे में, आप वो वीडियो ज़रूर देखिए, क्योंकि आपके एग्ज़ाम में कंट्रीब्यूशन ऑफ इंडियन बॉटनिस्ट से जुड़े हुए क्वेश्चन में इनके बारे में पूछा जा सकता है। तो इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, उससे रिलेटेड वीडियो आप ज़रूर देखिएगा। तो आपके फर्स्ट यूनिट से जुड़े हुए जितने भी टॉपिक है उन सभी वीडियो के प्लेलिस्ट का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, उस लिंक पर क्लिक करके आप सभी टॉपिक के वीडियो को देख सकते हैं। चलते हैं सेकंड क्वेश्चन की ओर। सेकंड क्वेश्चन है who is known as father of Indian botany. तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है विलियमसन रॉक्सबर्ग। चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्ड है study of external structure of plant is known as, यानी कि पौधों के बाह्य संरचना का अध्ययन कहलाता है। आपके ऑप्शन दिए हुए हैं, पहला ऑप्शन है मार्फोलॉजी, दूसरा है एनाटॉमी, तीसरा है इकोलॉजी और लास्ट है साइटोलॉजी। तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए है मार्फोलॉजी, यानी कि किसी भी पौधों के बाह्य संरचना का अगर हमें अध्ययन करना है तो उसे हम कहते हैं मार्फोलॉजी। चलते हैं फोर्थ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की ओर। The botanical name of Palash is, यानी कि आपको पलाश का वनस्पतिक नाम बताना है। आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है फीकस रिलीजियोसा, सेकंड ऑप्शन है ब्यूटिया मोनोस्पर्मा, थर्ड ऑप्शन है रूबिया कार्डिफोलिया और लास्ट है साइनोडॉन डेक्टिलियन। तो आपको बता दें कि पलाश का जो बॉटनिकल नेम है वो है ब्यूटिया मोनोस्पर्मा। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी। आइए नेक्स्ट हम कुछ फिल इन द ब्लैंक्स देख लेते हैं। तो आपका फर्स्ट क्वेश्चन है S R Kashyap is regarded as father of Indian. तो यहाँ पर आपको बताना है कि एस आर कश्यप को किसका जनक माना जाता है। तो एस आर कश्यप को फादर ऑफ इंडियन ब्रायोलॉजी कहा जाता है। तो यहाँ पर आपका जो आंसर होगा वो होगा ब्रायोलॉजी। क्वेश्चन नंबर टू है the botanical name of Arjuna is, यानी कि जो अर्जुना पौधा है इसका बॉटनिकल नेम क्या होगा। तो अर्जुना का बॉटनिकल नेम होगा Terminalia arjuna Roxb. Question number third है sun is the source of energy is elaborately discussed in various of Vedic literature, यानी कि कहने का मतलब है जो सूर्य है वह ऊर्जा का स्रोत है। तो इसकी चर्चा किस साहित्य में विस्तृत रूप से की गई है। आपको फिल द ब्लैंक्स में उस साहित्य का नाम लिखना है। तो आपको बता दें कि सुक्तास नामक साहित्य में ये बताया गया है कि जो सूर्य है वह ऊर्जा का स्रोत है। तो यहाँ पर भरेगा, यहाँ, तो यहाँ पर फिल द ब्लैंक में भरेंगे सुक्तास। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर है the foundation of life science in India were laid during the period represented by the civilization. तो कहने का मतलब है कि भारत में जीवन विज्ञान यानी कि लाइफ साइंस की नींव का जो प्रतिनिधित्व है वह किस अवधि के दौरान रखी गई थी।
उस समय कौन सा सिविलाइजेशन था? तो आपको बता दें इसमें फिल द ब्लैंक में भराएगा इंडस वैली। चलते हैं अगले और लास्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फाइव है, Royal Botanical Garden was stabilise at in 1787 by the British. यानी कि ब्रिटिश के द्वारा सत्रह सौ सत्तासी में रॉयल बॉटनिकल गार्डन की स्थापना कहाँ की गई थी? तो बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसको, इस क्वेश्चन में जो फिल द ब्लैंक है वहाँ पर हम फिल करेंगे कोलकाता। कोलकाता में ही रॉयल बॉटनिकल गार्डन की स्थापना की गई थी। तो दोस्तों ये था फिल द ब्लैंक. आइए देखते हैं कि किस तरह के लॉन्ग क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो पहला क्वेश्चन है, give a brief account of botany in Vedic times. यानी कि आपको वैदिक काल में वनस्पति विज्ञान का संक्षिप्त विवरण लिखना है। तो इस टॉपिक पर मैंने वीडियो बना रखा है, जिसका लिंक मैंने नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। उस लिंक पर क्लिक करके आप वीडियो को देख सकते हैं। और वीडियो में मैंने जो भी पॉइंट लिखे हुए हैं उन पॉइंट को आप नोट कर लीजिए या फिर उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और उसको नोट्स बना लीजिए और उसी नोट्स को आप अपने एग्ज़ाम में आंसर के रूप में लिखिएगा। चलते हैं अगले लॉन्ग क्वेश्चन की ओर। अगला लॉन्ग क्वेश्चन है, the history of Indian science is one of the longest and most amply documented, comment upon the statement. यानी कि यहाँ पर एक स्टेटमेंट लिखा हुआ है। स्टेटमेंट है, भारतीय विज्ञान का इतिहास सबसे लंबा, सबसे व्यापक रूप से प्रतिलिखित है, यानी कि लिखा हुआ है। तो ये कहाँ पर लिखा हुआ है, किस वेद में लिखा हुआ है, कैसे लिखा हुआ है, इसके बारे में आपको डिटेल से बताना है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, Veda is probably the oldest literature related to plants use in various ailments, highlight the statement with suitable examples. तो क्वेश्चन में कह रहा है कि वेदों में पौधों के विभिन्न रोगों में उपयोग पुराने समय से ही चलते आ रहे हैं। तो ये जो स्टेटमेंट दिया हुआ है, इस स्टेटमेंट को आपको सूटेबल एग्जाम्पल के थ्रू डिस्क्राइब करना होगा। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है, आने वाले दिनों में मैं इस पे वीडियो बना दूंगा, आप ज़रूर उस वीडियो को देख लीजिएगा और आप आसानी से इसके आंसर को लिख पाएंगे। तो यदि आप चाहते हैं कि मैं इस क्वेश्चन का आंसर बनाऊं तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आज चलते हैं लॉन्ग क्वेश्चन के एकदम लास्ट क्वेश्चन की ओर। तो आपका क्वेश्चन है, describe in brief the progress of botany in India during medieval period. यानी कि आपको बताना है कि मध्यकाल में भारत में वनस्पति विज्ञान की प्रगति कैसी हुई, इस टॉपिक पर आपको संक्षेप में वर्णन करना है। तो दोस्तों ये था हमारा BSc first year first semester botany के यूनिट फर्स्ट यानी कि introduction of Indian ancient botany से जुड़े हुए मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर। तो आने वाले दिनों में मैं आपके Botany से जुड़े हुए जितने भी टॉपिक हैं हर एक टॉपिक पर क्वेश्चन बनाऊंगा और ये ऐसे क्वेश्चन होंगे जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होंगे। तो आपको आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और कोई भी डाउट हो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि जब भी मैं इस तरह की वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।